कि नमस्कार दोस्तों क्लास सेवंत महारश्ट्रा स्रिद्बोर्ड मैथेमेटिक्स चप्र नमबर 13 पैथागोर स्तिरम प्रैक्टिसेट 48 हमने इससे पहले जो वीडियो था उसमें स्वाल किया है अब प्रैक्टिसेट 49 हमें यहां पे स्वाल करना है तो वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी को रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक और शेर करें और बिल आइकोन प्रेस करें जिससे कि आपको आने वाले हर वीडियो के नोटिफिकेशन्स मिल जाए और वो वीडियो आप सबसे पहले देख सकें तो जो नेक्स्ट प्रैक्टिसे के लिए तो पाइथागोरेंट ट्रिपलेट क्या होता है देखिए है ट्रिपलेट का मतलब होता है तीन ट्रिपल मतलब तीन ट्रिपलेट तीन नंबर्स का ग्रूप उसे हम कहेंगे ट्रिपलेट तो पाइथागोरेंट ट्रिपलेट अब पाइथागोरेंट इस तेरह में क साइट स्क्वेर, तीनों साइट में सबसे ग्रेटिस्ट हाइपोटेनिस होती है, तो जो तीन नंबर्स पाइथागोरस थेरम को सैटिस्फाय करेंगे, उन तीनों नंबर्स को हम पाइथागोरियन ट्रिपलेट कहते हैं, अब कैसे दिखिए, अगर 3, 4 और 5, तीन अगर हम साइट होगी 5, उसका हमें स्क्वेर लेना है, 5 का स्क्वेर होगा 25, अब जो 3 का स्क्वेर है, और 4 का स्क्वेर है, रिमेनिंग 2 नंबर्स का स्क्वेर, इनके हमें एडिशन करना है, स्क्वेर के एडिशन, तो 3 का स्क्वेर होगा 9, 4 का स्क्वेर होगा 16, दोनों की एगर हम addition कर लेते हैं तो 25 यहाँ पर भी 25 तो यहाँ पर 25 तो इसका मतलब यहाँ पर 3,4 और 5 ये जो तीनो numbers हैं इनको हमें मिला कर Pythagorean triplet कह सकते हैं तो 3,4,5 is a Pythagorean triplet हम ऐसा लिख सकते हैं इसके इन तीनो numbers के लिए ये तीनो numbers मिलकर Pythagorean triplets form करते हैं तो इसी point के उपर practice set 49 depend है तो चली हम practice set 49 के questions solve कर लेते हैं practice set 49 question number 1 find the Pythagorean triplets from among the following sets of numbers निचे देएग एंबर्स में से Pythagorean triplets को find करिए यह question है अब देखे इसमें सबसे greatest number को पहले हमें लेना है 5 5 का square 25 अब जो remaining two numbers है उनके square के addition 3 का square plus 4 का square 3 square होगा 9 4 square के value 16 दोनों के addition 25 25 और 25 equal है तो हमें लिखना कैसे है यहां पर देखे 5 square is equal to 3 square plus 4 square 3,4,5 is a Pythagorean triplet is a Pythagorean triplet यह पाइथागरें triplet है 2,4 और 5 इन तीनों नमबर्स में आप देखे सबसे greatest number 5 5 का square होगा 25 अब remaining two numbers 2 का square 4 का square 2 का square होगा 4 और 4 का square होगा 16 16 और 4 इन दोनों के addition होगी 20 20 तो 20 और 25 दोनों नमबर्स इक्वाल नहीं है तो इसलिए 5 square is not equal to not equal to कैसे लिखना है 2 square plus 4 square 2 square plus 4 square is not equal to 5 square hence the numbers 2,4,5 2,4,5 is not a Pythogorean triplet यह Pythogorean triplet नहीं है क्योंकि जो सबसे greatest number है उसका square जो रह गए दोनोंबर्स है उनके square के addition को equal नहीं है 3rd question दिखे 4,5,6 तो सबसे greatest number 6 6 का square 6 square is equal to 36 अब जो remaining 2 numbers है 4 और 5 तो 4 का square plus 5 का square 4 का square होगा 16 और 5 का square होगा 25 दोनों नम्बर्स की addition 41 तो 36 और 41 दोनों नम्बर्स इक्वल नहीं है तो यहाँ पर होगा 6 square is not equal to 4 square plus 5 square अगर ये दो नम्बर्स इक्वल नहीं है तो 4, 5, 6 is not a pythagorean triplet ये pythagorean triplet नहीं है तो जो question number 4, 5, 6 इसी question के और 3 questions है जो इसी method से same इसी method से आपको solve करना है तो 3 questions आप homer के लिए मतलब मैं homer के लिए आपको दे रहा हूँ तो ये आप घर में 3 questions solve करिए अब जो next question है question number 2 इसी practice it का वो अब हम solve करेंगे question number 2 the sides of some triangles are given below find out which ones are right angle triangles triangle की sides हमें यहाँ पे दी गई है तो कौन सा triangle right angle triangle है यह find करिए तो देखे right angle triangle में सबसे greatest side जो है वो hypotenes होती है तो यहाँ पे जो सबसे greatest side है 17 हम यहाँ पे मान लेते हैं और जो remaining two sides है 8 और 15 अगर यह right angle triangle होगा तो यह 3 numbers pythagorean triplets होगे अभी तक जो question हो चुके हैं उनमें आपको समझ आया होगा कि जो 3 numbers है right angle triangle के sides अगर है या 3 numbers right angle triangle के sides को represent करते हैं तो यह 3 numbers भी pythagorean triplet form करेंगे तो सबसे greatest number का square is equal to sum of the squares of remaining two numbers अगर equal आता है मतलब यह दोनों equal आता है तो 3 numbers मिला के right angle triangle form करेंगे तो यहां पर हमें क्या करना है कि सबसे greatest side का पहले हमें square लेना है 17 का square इन तीनों side से right angle बनता है या नहीं बनता है अभी देखें कभी-कभी 3 sides दिये गए हो suppose 6, 7 और 8 तो यह right angle triangle नहीं बनेगा और कभी-कभी sides दिये जाएंगे तो right angle triangle बनेगा तो कब बनेगा और कब नहीं बनेगा तो जब बनेगा उसके लिए पाइतागरस theorem है नहीं बनेगा उसके लिए भी पाइतागरस theorem है लेकिन यहाँ पे equal नहीं होना चाहिए यहाँ पे equal होना चाहिए तो यहाँ पे 17 square 17 का square हमें पहले लिखना है 289 17 को 17 से multiply कर लीजे 17 का square आ जाएगा अब जो remaining two numbers है 8 और 15 तो 8 का square प्लस 15 का square तो 8 का square होगा 64 प्लस 15 का square होगा 225 फिर इन दोनों के addition हम कर लेते हैं तो 5 प्लस 4 9 6 प्लस 2 8 और यहाँ का 2 तो 289 तो 289 और यहाँ पे भी 289 तो दोनों numbers equal आ गये हैं तो यहाँ पे हम लिखे लेते हैं कि 17 square is equal to 8 square प्लस 15 square hence 8, 15, 17 is a Pythagorean triplet 8, 15, 17 यह Pythagorean triplet है hence 8, 15, 17 are the sides of right-angled triangle यह तीनों number जो हैं वो right-angled triangles के triangle के sides है तो sides of right-angled triangle तो same इसी मितर से जो next question है second question वो भी हमें इसी तरीके से solve करना है second question में देखिए सबसे greatest number है 15 तो 15 का square 225 अब जो smaller numbers हैं इनका square और उनकी addition 11 square प्लस 12 square तो 11 square की value होगी 121 प्लस 12 की square की होगी value 144 तो इन दोनों की अगर हमें addition करने हैं तो 4 प्लस 1 5 4 प्लस 2 6 और 1 प्लस 1 2 तो 265 और 225 यह दो numbers equal नहीं है तो हम यहाँ पर लेख सकते हैं 15 square is not equal to 11 square प्लस 12 square तो इसका मतलब 11 12 और 15 is not a pythagorean triplet यह pythagorean triplet नहीं है अगर यह pythagorean triplet नहीं है तो इन तीनों साइड को लेकर right angled triangle नहीं बनेगा तो 11, 12, 15 are not the sides of right angled triangle यह तीनों भी right angle triangle के sides नहीं है अब नेक्स्ट जो थर्ड कोशन है इसमें दिखे 11, 60 और 61 अब इन में जो सबसे greatest number है 61, अगर हम 61 का square लेते हैं तो यह होगा 3721, 61 को 61 से multiply करिए, 61 को 61 से multiply तो यह number आ जाता है, और 60 का square होता है 3600, और 11 का square होगा 121, अगर हम इनके भी addition कर लेते हैं, तो यह 3721, तो यह तीनों साइड जो हैं वो pythagorean triplet form कर लेते हैं, तो यह तीनों साइड जो हैं वो, तीनों नंबर्स और इन तीनों साइड से right angle, triangle बन जाएगा, तो इसी question को आपको step wise लिखना है, मैं अभी यह question जो है, वो skip करने वाला हूँ, मतलब लिखने वाला नहीं हो answer, answer तो आपको बता ही दिया है, उसी को आपको exam ऐसे ही लिखना है, तो हम next question number 4 solve कर लेंगे, 1.5, 1.6 और 1.7, अब 1.5, 1.6, 1.7 में से, 1.7 जो नंबर हो सबसे greatest नंबर है, तो हमें 1.7 का square लेना है, तो 1.7 का square, देखिए 1.7 को 1.7 से multiply करना है, तो 289 इनका multiplication आता है, decimal point के आगे दो डिजिट, तो डिजिट चोड़कर point, तो 2.89 यह होगा 17 का square, मतलब 1.7 का, फिर 1.5 का square, प्लस 1.6 का square, तो 1.5 का square देखिए 225, 15 का आ जाएगा, decimal point के आगे यहां के जैसे दो डिजिट, तो 2 डिजिट चोड़कर point, 2.25, प्लस 1.6 का square, 256, 16 का square, दो डिजिट चोड़कर point, तो यह 2.25, प्लस 2.56, इनका addition, तो यह होगा 5 प्लस 6, 11 कारी 1, 5 प्लस 2, 7 प्लस 1, 8.4.81, तो 4.81 और 2.89, यह दो नमबर्स इक्वल, नहीं है, इसले 1.5, 1.6, 1.7, यह दो नहीं है, यह दो नहीं है, इसले 1.5, 1.6, और 1.7, और 9.4 और 9.7, और 9.6, 1.7, 0.9, नहीं है या फिर हमें ऐसे भी कर सकते हैं कि इन तीनों साइड से राइट एंगल ट्रेंगल फॉर्म नहीं होगा अब जो नेक्स्ट क्वेशन है 40 20 और 30 क्वेशन नमबर 5 तो का क्वेशन नमबर 5 तो वह आप ओमर्क में इजिली सॉल कर सकते हैं तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों वीडियो देखते रहिए अच्छे मार्क्स लेते रहिए मज़े में रहिए तो नेक्स्ट वीडियो में हम चाप्टर नमबर 14 शुरू करेंगे इस वीडियो के साथ यहाँ पे चाप्टर नमबर 13 समाप्त हो